नमस्कार दोस्तों, मैं रमेश तिवारी Mission Institute Prayagraj के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों की एनालॉजी की क्लास शुरू हुई थी और उसमें हम लोगों ने शब्दों पर आधारित सवाल किया था। आज हम लोग अंकों पर आधारित सवाल करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, और बड़े ही रोचक सवाल आज आपके सामने आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा आपके सामने पहला सवाल। एनालॉजी का जो नियम है, एक बार जरा नियम समझिएगा। जैसे मैंने दे दिया सात इष्टु उनचास, तो आपसे पूछ लिया गया आठ इष्टु। एनालॉजी का जो नियम है अंकों का, ये ये कहता है कि पहले दूसरे में जो भी रिलेशन हो वही रिलेशन आपको तीसरे से चौथे बताना है। तो जैसे यहां पर सात इष्टु उनचास दिया है तो आठ इष्टु क्या करोगे? आप कहोगे सर ये तो चौसठ हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसी को हम लोग कितने प्रश्नों में परिवर्तित करते हैं वो आपको समझना है, देखना है, ठीक है। जैसे यहां पर कर दिया जाए सात इष्टु अड़तालीस, सात इष्टु पचास, सात इष्टु छप्पन, सात इष्टु बयालीस, सात इष्टु तीन सौ तिरालीस, सात इष्टु तीन सौ बयालीस, सात इष्टु तीन सौ चौवालीस, सात इष्टु तीन सौ छत्तीस, सात इष्टु तीन सौ पचास, कुछ भी दे दिया जाए। ध्यान दीजिएगा, जैसे ये सात का वर्ग है मेरे प्यारे दोस्तों, ये सात का वर्ग है और ये क्या है, सात का वर्ग माइनस एक, ये क्या है, सात का वर्ग प्लस एक, ये क्या है, सात का वर्ग प्लस सात, ये क्या है, सात का वर्ग माइनस सात, ये क्या है, ये मेरे प्यारे दोस्तों सात का घन है। सात का घन कितना होता है, तो आप कहोगे सर सात का घन तिरालीस होता है। ये क्या है, सात का घन माइनस एक, सात का घन तीन सौ तिरालीस, एक कम कर दिया। फिर ये सात का घन प्लस एक, सात का घन तीन सौ तिरालीस, एक जोड़ दिया तीन सौ चौवालीस। ये क्या है, सात का घन माइनस सात, सात का घन तीन सौ तिरालीस, सात कम कर दिया तीन सौ। ये क्या है, सात का घन प्लस सात, सात का घन तीन सौ तिरालीस, सात जोड़ दिया तीन सौ। इतनी बातें ये आपकी बन गई। अब इसी तरह से आठ के लिए क्या बनाओगे, ये तिरसठ बन जाएगा, ये पैंसठ बन जाएगा, ये बहत्तर बन जाएगा, ये छप्पन बन जाएगा, ये आठ का घन पाँच सौ बारह हो जाएगा, पाँच सौ ग्यारह एक कम कर देंगे, पाँच सौ तेरह एक जोड़ देंगे, पाँच सौ बीस आठ के घन में आठ जोड़ देंगे, पाँच सौ चार आठ के घन।
तो बहुत सारी क्रियाएं ये बन जाएंगी। तो और ये देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, ये केवल चार और सात और आठ को लेकर के ये सारी क्रियाएं बनी। ऐसे जितने भी नंबर हैं, ये मेरा बताने का केवल एक उद्देश्य है कि जितने भी नंबर हैं सबका आपको वर्ग और घन याद होना चाहिए। वर्ग और घन से सवाल अक्सर बनते हैं, पूछे जाते हैं, तो अगर आपको याद होगा तो आपको करने में आसान। अब आते हैं पहले सवाल पर। देखिए बहुत ही सिंपल सा सवाल है, तिरपन इष्टु पैंतीस। तो तिरपन के अंकों को पलट दिया पैंतीस, इसी तरह से सैंतीस इष्टु तिहत्तर, तो आपका जवाब क्या हो जाएगा? पहला ही ऑप्शन हो जाएगा। सैंतीस के अंकों को पलट दीजिए तो क्या हो जाएगा? तिहत्तर हो जाएगा। अगले सवाल की तरफ आते हैं भाई। अगला सवाल ये रहा आपके सामने। चलिए भाई देखिएगा, अब इकतालीस इष्टु चार, तो देखिए इकतालीस इष्टु चार का जो मतलब है, इकतालीस में दो अंक हैं, चार और एक, चार और एक का गुणा किया तो चार। उसी तरह से सैंतीस इष्टु, आप कहोगे सर दो अंक हैं, तीन और सात, तीन और सात का गुणा किया तो कितना हो गया? इक्कीस हो गया। आपका जवाब क्या हो गया? नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। ये रहा आपके सामने। यहां पर देखिए बहुत ही बढ़िया जबरदस्त सवाल दिया है, दो सौ छप्पन इष्टु दो सौ नब्बे, तो नौ सौ इकसठ इष्टु क्या दिया। अब अगर आप दिमाग पर जोर डालो तो दो सौ छप्पन किसी संख्या का वर्ग है। आप कहोगे सर ये तो वर्ग है किसका, तो आप कहोगे सर ये सोलह का वर्ग है। और फिर ये क्या है, ये सत्रह का वर्ग प्लस सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, एक जोड़ दिया, आपका पैटर्न क्या बन गया, सोलह से सत्रह। यहां देखिए इकतीस का वर्ग नौ सौ इकसठ है और फिर आगे इकतीस से बत्तीस, बत्तीस का वर्ग प्लस एक, बत्तीस का वर्ग एक हजार चौबीस, एक जोड़ दिया तो एक हजार पच्चीस। ये आपका, ये आपका जवाब हो गया एक हजार पच्चीस। ये किस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो आप कहोगे मेरे प्यारे दोस्तों ये सी ऑप्शन। एक सवाल ये रहा आपके सामने, दिया गया है चौदह इष्टु एक सौ चौरानवे। तो देखिए चौदह से, अब जैसे ही चौदह नंबर आता है या कोई भी नंबर आता है, आपके दिमाग में एक बात बननी चाहिए कि भैया चौदह का वर्ग क्या है, चौदह का घन क्या है, पंद्रह का वर्ग क्या है, पंद्रह का घन क्या है। जब ये सारी चीजें आपके दिमाग में चलने लगेंगी तो आपका काम आसान होगा प्रश्नों को पकड़ना। जैसे एक सौ चौरानवे दिया है तो आपके दिमाग में ये आ जाना चाहिए कि भैया चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे होता है, दो कम कर दिया तो एक सौ चौरानवे।
एक सौ चौरानवे को आप क्या कहोगे, चौदह का वर्ग माइनस, तो फिर आपसे सोलह के लिए पूछा है, आप कहोगे सर सोलह का वर्ग माइनस, सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन, दो कम कर दिया दो सौ चौवन, ये आपका जवाब। ये क्या हो जाएगा आपका जवाब। देखिए दो सौ चौवन कहीं दिया है, बिल्कुल दिया है, आपका जवाब पहला ही ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। देखिए अगला सवाल दिया है तेईस इष्टु बहत्तर, तेईस इष्टु बहत्तर, तो तेईस गुणे तीन प्लस तीन, तेईस गुणा तीन उनहत्तर, तीन जोड़ दिया बहत्तर। अब अड़तीस गुणा तीन प्लस तीन, अड़तीस गुणा तीन कितना हो जाएगा, अड़तीस गुणा तीन एक सौ चौदह, तीन जोड़ दिया तो एक सौ, ये आपका जवाब हो जाएगा एक सौ, बी ऑप्शन आपका जवाब हो जाएगा एक सौ सत्तर। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव, ये रहा आपके सामने अगला सवाल, बासठ इष्टू एक सौ पैंतालीस, बहुत ही प्यारा सवाल है। देखिए बासठ इष्टू एक सौ पैंतालीस है। अब बासठ इष्टू एक सौ पैंतालीस का क्या मतलब है जरा समझिए। बासठ को आप लिख सकते हो आठ का वर्ग माइनस दो, एक सौ पैंतालीस को क्या लिख सकते हो बारह का वर्ग प्लस एक, आठ का वर्ग माइनस दो, बारह का वर्ग प्लस एक। मतलब यहां पर आठ और बारह में जो अंतर है वो कितने का है, चार। एक बार वर्ग करके दो घटाया गया है, एक बार वर्ग करके एक जोड़ा गया है। तो अगर आप पहला ऑप्शन लेते हो उन्यासी, उन्यासी एक सौ अड़सठ लेते हो तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे सर नौ का वर्ग माइनस दो है और तेरह का वर्ग माइनस एक। तो भाई नौ और तेरह अंतर तो चार का है, लेकिन यहाँ दो हो रहा है, यहाँ प्लस वन। अगर यहाँ एक सौ सत्तर होता तो आपके नियम का पा, पालन करता, लेकिन ये नहीं। अगला वाला देखो एक सौ उन्नीस इष्टू दो सौ छब्बीस, तो ये क्या है भाई, ग्यारह का वर्ग माइनस दो और ये पंद्रह का वर्ग प्लस एक। तो ग्यारह और पंद्रह में जो अंतर है वो कितने का है, चार का है। ठीक है, वर्ग माइनस दो और वर्ग प्लस एक बन रहा है, इसलिए आपका जवाब क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका जवाब। चलते हैं अगले सवाल की तरफ।
अगला सवाल देखिए दिया हुआ है, सिंपल ही दिखाई दे रहा है, छह इस टू दो सौ पंद्रह। अब छह जैसे ही आपके दिमाग में दिखाई दे आपको छत्तीस भी समझ में आना चाहिए, आपको दो सौ सोलह भी आना चाहिए। अब दो सौ सोलह तो नहीं दिया लेकिन दो सौ पंद्रह दिया तो आपके दिमाग में ये बात आ जाएगा कि सर ये तो छह का क्यूब माइनस एक है। ये क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, छह का क्यूब माइनस एक है। तो क्या आठ इस टू, तो आठ का क्यूब माइनस एक, आठ का क्यूब पाँच सौ बारह होता है, एक कम किया तो पाँच सौ ग्यारह, और पाँच सौ ग्यारह आपको बी ऑप्शन, पाँच सौ ग्यारह आपको बी ऑप्शन दिखाई दे। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने, अड़तालीस इस टू दो सौ सोलह, अड़तालीस इस टू दो सौ सोलह, अड़तालीस में हमने साढ़े चार से गुणा किया तो हमें क्या मिल गया दो सौ। अड़तालीस गुणे नौ बटा ये काट दिया, चौबीस नवैया दो सौ, तो चौंसठ में हम नौ बटा दो से गुणा कर दें तो ये बत्तीस, नौ दूनी अट्ठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, एक दो सौ अट्ठासी, ये आपका जवाब। ये सवाल बढ़िया है, कभी-कभी इस लेवल का भी सवाल पूछ लिया जाता है तो आपको ये समझ में। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर जो दिया है उसका मतलब समझते हैं। देखिए एक सौ पैंतालीस इस टू दस दिया है, तो एक सौ पैंतालीस के जो अंक हैं एक, चार और पाँच, इनको जोड़ लीजिए, पाँच चार नौ और एक। तो उसी तरह से दो सौ तिरालीस के जो अंक हैं दो प्लस चार प्लस तीन, दो चार छः और तीन, ये आपका जवाब हो जाएगा। किस ऑप्शन में मिलेगा? बी ऑप्शन। किस ऑप्शन में मिल जाएगा? बी ऑप्शन में आपको। नेक्स्ट सवाल की तरफ आते हैं, नेक्स्ट सवाल की तरफ आते हैं। तो तेईस इस टू पच्चीस दिया है, तेईस इस टू पच्चीस दिया है। अब तेईस में देखिए दो अंक हैं, दो प्लस तीन, दो प्लस तीन को जोड़िए तो पाँच, और पाँच का वर्ग करिए तो पच्चीस मिल जाए। इसी तरह से तीन छत्तीस में तीन और छः को जोड़िए तो नौ, और नौ का वर्ग करिए तो आपको इक्यासी मिल जाए। क्या इक्यासी आपको किसी विकल्प में दिखाई दे रहा है? तो आप कहोगे सर इक्यासी तो मुझे बी विकल्प में दिखाई दे रहा है। तो आपका जवाब क्या हो जाएगा भाई? आप कहोगे सर इक्यासी हमारा, आपका जवाब क्या हो जाएगा? आप कहोगे सर इक्यासी हमारा।
नेक्स्ट सवाल ये रहा हमारे सामने। अगला सवाल ये रहा जो हमारे सामने, उसमें क्या कह रहा है, तिरालीस इस टू बारह। क्या कह रहा है भाई, तिरालीस इस टू बारह। तो तिरालीस इस टू बारह आप क्या करोगे, तिरालीस में दो अंक हैं, चार और तीन, चार और तीन का गुणा किया तो आपको बारह मिला। उनतालीस में उनतालीस इस टू आपको बताना है, तो तीन और नौ का गुणा किया तो कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। अब ये सत्ताईस आपको कहाँ मिल रहा है, सत्ताईस आपको बी ऑप्शन, सत्ताईस आपको कहाँ मिल रहा है, सत्ताईस आपको बी। नेक्स्ट सवाल ये रहा आपके सामने, देखिए एक सौ ग्यारह इस टू नवासी, तो एक सौ पाँच इस टू क्या हो। अब देखिए एक सौ ग्यारह को आप क्या लिख सकते हो, आप कहोगे सर ये तो दस का वर्ग प्लस ग्यारह है, और नवासी को आप क्या लिख सकते हो, ये दस का वर्ग माइनस ग्यारह। एक सौ पाँच को आप क्या लिख सकते हो, ये दस का वर्ग प्लस पाँच। तो अब दस का वर्ग प्लस ग्यारह, दस का वर्ग माइनस ग्यारह, दस का वर्ग प्लस पाँच, दस का वर्ग। अब दस का वर्ग सौ होता है, सौ में पाँच घटाया तो कितना, पंचानवे कहीं दिखाई दे रहा है तो आप कहोगे सर पंचानवे बिल्कुल दिखाई दे रहा है, पंचानवे हमें ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो हमारा जवाब क्या हो जाएगा, बासठ का। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट सवाल अपना ये दिया है, पाँच इस टू माइनस दस, पाँच इस टू माइनस दस। तो इस माइनस दस को प्राप्त करने के लिए पाँच में हम माइनस दो से गुणा करेंगे, माइनस। अब माइनस आठ इस टू आपको बताना है, माइनस आठ में फिर आप माइनस दो से गुणा, क्या बन जाएगा, सोलह बन जाएगा। सोलह आपका जवाब क्या हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन आपका सोलह आपका प्लस सोलह। नेक्स्ट सवाल की तरफ, नेक्स्ट सवाल देखिए बहुत ही प्यारा सवाल है, आपके सामने दिया हुआ है, सतहत्तर इस टू चौरासी, सतहत्तर इस टू चौरासी, तो एक सौ इक्कीस इस टू क्या हो। अब यहां पर आप क्या करेंगे, सात गुणे ग्यारह, अब क्या है, बारह गुणे सात। देखिए आप ऐसा कर सकते हैं, सात तो यहां पर रहा है, ग्यारह से बढ़ गया बारह, यहां पर ग्यारह गुणे ग्यारह, तो अब ग्यारह गुणे बारह कर दिया भाई। एक बार पहली वाली संख्या सेम रही, दूसरी वाली संख्या में एक प्लस हो गया, ग्यारह गुणे बारह करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बत्तीस। एक सौ बत्तीस देखिए किसी ऑप्शन में आपको दिखाई, एक सौ बत्तीस देखिए किसी ऑप्शन में आपको, आप कहोगे सर एक सौ बत्तीस तो हमें पहले ही ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो आपका जवाब पहला वाला ही तो ऑप्शन हो। नेक्स्ट सवाल की तरफ आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल, ये दिया हुआ है आपके सामने, ये पांच इस टू एक सौ तीस। अब पांच है और एक सौ तीस है, है ना। अब तीस और एक सौ तीस, देखिए पांच से दोनों लिंक है, पांच का वर्ग पच्चीस होता है, लेकिन नहीं, पांच का घन एक सौ पच्चीस होता है, लेकिन एक सौ तीस देने के पीछे लॉजिक, तो पांच का घन प्लस पांच कर दिया। ध्यान दीजिएगा क्या कर दिया मेरे प्यारे दोस्तों, पांच इस टू एक सौ तीस का मतलब पांच का घन प्लस पांच, पांच का घन एक सौ पच्चीस, पांच जोड़ दिया तो एक सौ तीस। तो अब आगे छह इस टू दिया है तो छह का घन प्लस छह, छह का घन दो सौ सोलह और छह जोड़ दिया तो दो सौ बाईस, दो सौ बाईस आपका, दो सौ बाईस आपका ऑप्शन। आई होप आपको समझ में। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल। देखिए छप्पन इष्टू दिया है इकतालीस। बहुत ही बढ़िया सवाल है, बहुत ही बेहतरीन सवाल है, समझने का प्रयास करिए। छप्पन इष्टू दिया है इकतालीस और अब आपसे पूछा जा रहा है चौरानवे, क्या करोगे? तो छप्पन में मेरे प्यारे दोस्तों दो अंक है, पांच और छह। पांच और छह का गुणा कर दीजिए और फिर पांच और छह को, पांच और छह का गुणा किया तो तीस, पांच और छह को जोड़ा तो ग्यारह, तीस और ग्यारह का जोड़ इकतालीस। अब यही क्रिया चौरानवे में लगा दीजिए, नौ और चार का गुणा कर दीजिए, नौ और चार को, नौ और चार का गुणा किया तो छत्तीस, नौ और चार को जोड़ा तो तेरह, छत्तीस और तेरह का जोड़ तो आपका जवाब। आई होप आपको समझ। पचास आपको पचास कहाँ मिलेगा भाई? पचास आपको ए ऑप्शन। चलिए अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल ये दिया है भाई, देखिए यहाँ दिया गया है छः चार एक पाँच। जब भी ज्यादा डिजिट आपको दिखाई दें, ज्यादा डिजिट आपको दिखाई दें, आप करोगे क्या? आप करोगे, देखिए छः से पाँच माइनस वन, चार से तीन माइनस वन, एक से जीरो माइनस वन, पाँच से चार, minus one minus one minus one किया है तो यहाँ पर सात में माइनस वन किया तो छः, आठ में माइनस वन किया तो सात, नौ में माइनस वन किया तो आठ और छः में माइनस वन किया तो पाँच। आपका जवाब क्या हो जाएगा? छः सात आठ पाँच, छः सात, ये आपका जवाब। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं। अगला सवाल ये रहा आपके दिया गया है, दिया है चार सौ छप्पन इस टू पंद्रह। तो चार सौ छप्पन इस टू पंद्रह को आप क्या कैसे करोगे, देखिएगा सात सौ नवासी। तो चार सौ छप्पन में मेरे प्यारे दोस्तों तीन अंक हैं, चार पाँच और छः। अगर हम इन सबको जोड़ें तो छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह हो जाएगा। इसी तरह से सात सौ नवासी में सात आठ और सबको जोड़ें तो आठ सात पंद्रह नौ चौबीस। तो चौबीस आपको कहाँ दिखाई दे रहा है? तो चौबीस आपको डी ऑप्शन में। आपका जवाब क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन। आपका जवाब क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन। आप चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ आते हैं। अड़सठ इस टू एक सौ तीस दिया है, अड़सठ इस टू, तो इस अड़सठ को क्या लिख सकते हैं? चार का क्यूब प्लस चार, और एक सौ तीस को क्या लिख सकते हैं? पांच का क्यूब। तो अब देखिए चार से अगला नंबर पांच, चार का क्यूब प्लस चार, पांच का क्यूब प्लस पांच, लेकिन यहाँ तीन सौ पचास दिया है जो कि सात का क्यूब प्लस सात, तो इधर से पीछे आना है तो छह का क्यूब प्लस छह, छह का क्यूब दो सौ सोलह, छह जोड़ दिया, आपको कहाँ मिल जाएगा? आपको ये बी ऑप्शन। आई होप आपको समझ, आई होप आपको समझ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके सामने अगला सवाल, एक बार ट्राई करिए।
देखिए दिया है एक सौ बाईस इस टू एक सौ सत्तर, एक सौ बाईस इस टू सौ, तो दो सौ नब्बे इस टू एक सौ बाईस को आप क्या लिख सकते हैं, ग्यारह का वर्ग प्लस ग्यारह, नहीं नहीं सॉरी एक, ग्यारह का वर्ग प्लस एक, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस और एक जोड़ दिया तो एक सौ बाईस। इसी तरह से देखिए ये तेरह का वर्ग प्लस एक, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, एक जोड़ दिया तो एक। अब ये देखिए ग्यारह से तेरह, अब ये सत्रह का वर्ग प्लस एक, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, एक जोड़ दिया तो दो सौ, तो सत्रह से उन्नीस, उन्नीस का वर्ग प्लस एक, तीन सौ इकसठ प्लस एक, तीन सौ बासठ, ये आपका जवाब हो जाए। तीन सौ बासठ देखिए कहीं दिया है, बिल्कुल दिया है, पहले ही ऑप्शन में आपको तीन सौ बासठ दिया है। तो बहुत ही अच्छा सवाल है, आपका जवाब आएगा क्या यहाँ पर तीन सौ बासठ। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ये रहा आपके सामने अगला सवाल। देखिए दिया है एक इष्टु छत्तीस, तो दो इष्टु बताइए। अब एक इष्टु छत्तीस का उद्देश्य क्या है? अगर हम एक में पांच जोड़ें तो हमें मिलेगा छः और छः का वर्ग हो जाएगा छत्तीस। इसी तरह से टू इस टू, तो दो में हम पांच जोड़ें तो मिलेगा सात और सात का वर्ग क्या हो जाएगा तो उनचास। देखिए कर दिया उनचास आपको दिया हुआ है बी ऑप्शन, उनचास आपको दिया हुआ है कहाँ, बी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ मूव करते हैं, ये रहा आपके साथ, दिया हुआ है तीन इष्टु सत्ताईस। आप कहोगे तीन इष्टु सत्ताईस, तो तीन इष्टु सत्ताईस अट्ठाईस सॉरी है, तो तीन का क्यूब प्लस वन, तीन का क्यूब सत्ताईस, एक जोड़ दिया अट्ठाईस, तो पांच इष्टु क्या होगा? आप कहोगे पांच का क्यूब प्लस वन, पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, एक जोड़ दिया एक सौ छब्बीस। देखिए आपको बी ऑप्शन एक सौ छब्बीस आपको कहाँ दिख रहा है, तो आप कहोगे एक सौ छब्बीस आपको बी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं, ये रहा आपके सामने अगला सवाल, बहुत ही बढ़िया सवाल है। टू इस टू जीरो, तो थ्री इज टू क्या होगा? कहोगे सर जीरो का क्या लॉजिक है? तो मेरे प्यारे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, अब टू का स्क्वायर माइनस फोर भी कर सकते हो, टू का स्क्वायर फोर, फोर में फोर घटाया जीरो, तो थ्री का स्क्वायर माइनस फोर करेंगे तो नहीं दिया है। लेकिन अगर मेरे प्यारे दोस्तों मैंने किया टू का क्यूब माइनस एट, टू का क्यूब एट, एट में एट घटाया तो जीरो, तो थ्री का क्यूब माइनस एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन में से एट घटाया तो नाइनटीन। अब नाइनटीन देखिए आपको दिया है, तो बहुत ही प्यारा सवाल है, दिमाग में जाता ही नहीं कभी कभी, तो ये ध्यान रखिएगा कभी two is to zero, three is to zero, four is to zero ऐसा दे दिया जाए तो क्यूब करके उतना ही घटा दिया या स्क्वायर करके उतना ही घटा दिया, इस तरह का पैटर्न भी बना करके पूछा जाता है। इस तरह का भी मेरे प्यारे दोस्तों पैटर्न बना करके पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। चलिए भाई अगले सवाल पर आते हैं। ये दिया है, दिया है इक्कीस इस टू तीन, तो इक्कीस इस टू तीन का क्या लॉजिक है? तो पांच सौ चौहत्तर। अब इक्कीस और तीन किसी तरह से लिंक है, आप कहोगे सर बिल्कुल लिंक। इक्कीस में हमने सात से भाग दिया तो तीन आ गया, पांच सौ चौहत्तर में सात से भाग दिया, सात अट्ठे छप्पन, सात दूनी। आपका जवाब क्या हो गया? आपका जवाब हो गया सी। आपका जवाब क्या हो गया भाई? आप कहोगे सर जवाब तो बयान। नेक्स्ट सवाल ये दिया है आपके सामने सेवन इज टू सेवेंटी सेवन। अब सेवन इज टू सेवेंटी सेवन का लॉजिक ये हो गया कि सेवन का अगला प्राइम नंबर, सात का अगला अभाज्य संख्या ग्यारह, सात और ग्यारह का गुणा। तो अब यहां पर देखिए ये वाला ऑप्शन आठ छह प्राइम नंबर नहीं है तो ये नहीं ले सकते, ये भी प्राइम नंबर नहीं। ग्यारह इज टू एक सौ तिरालीस, तो ग्यारह का अगला प्राइम नंबर तेरह, ग्यारह और तेरह का गुणनफल एक सौ तिरालीस। आई होप आपको बात समझ। तो ये आपका पच्चीस प्रश्नों का आज सीक्वेंस था जो कि खत्म होता है। मिलेंगे कल अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।